27 अप्रेल को रिलीज हुई फिल्म अवे जल्स इंफिनिटी और इस समय भारतिय सिनिमा घर पर पूरी तरह से चा गई है एक तरफ जहां बॉलिवोड की कोई भी फिल्मे चल रही है आई पील की वज़े से रिलीज करने से डर रही थी वहीं दूसरी तरफ हलिवोड के कई सारे सुपर हीरो को मिला कर बनी हुई अवे जल्स इंफिनिटी और इन सभी बातों से बेफिक्र होकर पूरी तरह से भारतिय सिनिमा घर पर कब जा कर रखा है इस फिल्म ने रिलीज होने के पहले दिन से ही कमाई के मामले में बॉक्स ओफिस पर कई सारे रिकॉर्ड बनाती हुई दिख रही है और अभी भी यह फिल्म पूरा हाउस फुल चल रही है इस फिल्म में दिखाय गए काफी सारे द्रिशे को देखकर दर्शक जरूर चौक गए होंगे और अपने दिमाग में कई सारे सवाल भी खड़े कर रहे होंगे कि आखिरकार ऐसे लोकेशन वाली शूटिंग कहा होती होगी इस फिल्म में शामिल जबरदस्त मालधार और अक्शन सीक्वेंस धर्ती के अलावा अने ग्रहों पर भी दिखाया गया है अजीब अजीब जग्वों पर कई सारे मालधार वाले सीन लोगों को सोचने पर विवश कर दी रहे हैं दुनिया भर के सभी सुपर हीरो को एक फिल्म में शामिल करके दर्शकों को परोसने की सोच रखने माले डायरेक्टर जो रूसो अपनी फिल्म की शूटिंग के लिए एक ऐसी दुनिया बसा रखी है जहांपर आपको चारों तरफ हर्याली ही नजर आएगी दरसल उनकी फिल्म में शामिल सभी मालधार वाली सीक्वेंस और सुपर हीरो द्वारा दिखाई गई कई सारी लड़कियों को ग्रीन पर्दे के सामने शूट किया जाता है इसी वज़े से डायरेक्टर ने एक बहुत बड़ा सेट बना रखा है जहांपर आपको चारों तरफ ग्रीन पर्दे ही नजर आएंगे इन पदों के सामने ही अवे जलस इंफिनिटी वार के सभी सुपर हीरो जबरदस्त मारधार और लड़ाईयां करते हुए नजर आते हैं जिन में कुछ वद्धर्ती पर फाइट करते हैं तो कुछ हवा और आसमान में करते हुए दिखाई देते हैं इन सभी द्रिष्टियों को सूट करके डायरेक्टर और उनकी टीम अपने एडिटर के साथ मिलकर इन द्रिष्टियों के पीछे अपने विजन और खल्बना के हिसाब से बैकर ग्राउंड सेट करते हैं इससे उनका बनाया हुआ फाइनल वीडियो बहुत ही जबरदस्त निकल कराता है इन ग्रीन पदों पर ग्राफिक्स का ऐसा कमाल दिखाया जाता है जिसे बड़े परदे पर देखकर दर्शक हमेशा ही चौक जाते हैं इसके अलावा हम आपको यह भी बता दें कि 27 अप्रेल को रिलीज हुई अवेजर्स इंफिनिटी वर का क्लाइमेट दशकों को कई सारे सस्पेंज छोड़ गया जहां पर फिल्म के विलीन ने आदे से ज्यादा सूपर हीरो को मात डला है जिसका राज जानने के लिए आपको अगले एक साल तक इंतजार करना पड़ेगा